नमस्कार, education 360 degree में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। आइए अब चर्चा करते हैं nyayik sakriyata पर। देखिए, भारतीय संविधान के अंदर सरकार के तीनों अंगों, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, इन तीनों ही अंगों के कार्यक्षेत्र का विभाजन भारतीय संविधान के द्वारा किया गया है। जनरल कंडीशन के अंदर न्यायपालिका अपने कार्यक्षेत्र के अंदर ही काम करती है, लेकिन ऐसी पोजीशन आ जाए जब कार्यपालिका और विधायिका अपने कार्यक्षेत्र में आने वाले कार्यों पर सही प्रकार से कार्य ना कर रही हो, किसी नेग्लिजेंसी की वजह से या किसी अन्य वजह से, तो ऐसी पोजीशन में न्यायपालिका कार्यपालिका और विधायिका के उस कार्य को करने के लिए निर्देश जारी कर सकती है, आदेश जारी कर सकती है, जिसे हम nyayik sakriyata के नाम से जानते हैं। nyayik sakriyata के लिए सबसे इंपॉर्टेंट एक टूल जो है वो जनहित याचिका का एक टूल है। इसको हम public interest litigation यानी पीआईएल के नाम से जानते हैं। देखिए, सामान्यतः क्या होता है कि कोई भी व्यक्ति अदालत तब जा सकता है जब उसके किसी अधिकार का हनन हो गया हो, उसको कानून की सामान्य प्रक्रिया के तहत अदालत जाने का अधिकार तब है जब उसका कोई व्यक्तिगत नुकसान हुआ हो, उसका कोई पर्सनल ऐसा इंटरेस्ट रहा हो जिसका इन्फ्रिंजमेंट हो गया हो, उसका कोई व्यक्तिगत नुकसान हो गया हो, तभी व्यक्ति अदालत जा सकता है। लेकिन 1979 में इस अवधारणा के अंदर बहुत बदलाव आया और 1979 में न्यायालय ने ऐसे मुकदमों पर सुनवाई करने का फैसला किया, निर्णय किया, जिसे पीड़ित लोगों ने नहीं बल्कि दूसरों ने दाखिल किया था। और जब न्यायपालिका ने, सुप्रीम कोर्ट ने इस प्रकार से मुकदमों को सुनवाई करना शुरू की तो इससे ऐसे मुकदमों की बाढ़ आ गई जिसमें जनसेवा की भावना रखने वाले नागरिक जो थे और स्वयंसेवी जो संगठन थे, उन्होंने अधिकारों की रक्षा करने के लिए, गरीबों के जीवन को बेहतर बनाने के लिए, पर्यावरण की सुरक्षा करने के लिए और लोकहित से जुड़े अन्य मुद्दों पर न्यायपालिका से हस्तक्षेप की मांग करना शुरू की थी। देखिए, Hussainara Khatoon versus state of Bihar, ये 1979 का एक ऐसा केस है सुप्रीम कोर्ट का जो कि nyayik sakriyata से, जनहित याचिकाओं से जुड़ा हुआ शुरुआती केसों में शामिल किया जाता है। इस केस से पहले हुआ क्या, 1979 में समाचार पत्रों में कुछ इस तरह की खबरें छपना शुरू हुई कि विचाराधीन कैदियों के बारे में खबरें आई थीं कि बिहार की जेलों में कैदियों को काफ़ी लंबी अवधि तक बंदी बनाकर रखा जा रहा था। और इन खबरों के आधार पर यह बात निकलकर सामने आई कि इन लोगों ने, इन कैदियों ने जिन अपराधों को किया है, यदि उन अपराधों के लिए उन्हें सजा मिल भी जाती तो भी वो इतनी लंबी अवधि के लिए कैद नहीं किए जा सकते थे। कहने का अर्थ यह है कि मान लेते हैं किसी व्यक्ति ने कोई ऐसा अपराध किया हुआ है जिसकी मैक्सिमम सजा 5 साल है, लेकिन जब उसे कैद किया गया तो उसका केस अदालत में चलता रहा, न्यायालय में उसके केस पर सुनवाई होती रही और उस दौरान उसे जमानत भी नहीं मिली और वो जेल के अंदर ही रहा। लेकिन उसकी जेल में अंदर रहने की अवधि जो थी वो पाँच साल से भी ज़्यादा हो गई, छः साल, सात साल, आठ साल तक व्यक्ति जेल में ही पड़ा रहा। और अंत में देखने में ये आया कि जब उसे सज़ा हो रही है तो मैक्सिमम पाँच ही साल तक की सज़ा दी जा सकती थी। तो ऐसी पोजीशन में चूंकि उसकी जो अपराध की सज़ा थी वो मैक्सिमम पाँच साल हो सकती थी, लेकिन क्योंकि हमारा जुडिशियल सिस्टम इतनी स्लो तरीके से कार्य कर रहा था कि व्यक्ति बहुत लंबी अवधि तक जेल में बंदी बनकर रह रहा था, तो उसने मैक्सिमम अवधि की जो सज़ा उसे मिलनी थी उसको भी एक्सीड कर दिया था, उससे भी आगे निकल गया था। तो ऐसी स्थिति में Hussainara Khatoon versus state of Bihar case के अंदर स्पीडी ट्रायल की बात की और इन्होंने यह कहा कि जो विचाराधीन कैदी हैं उनको स्पीडी ट्रायल का बहुत हक है, उस वो स्पीडी ट्रायल के तहत अपने केस की सुनवाई कराने का हक रखते हैं। इस केस के बाद सन 1980 में Delhi administration versus Sunil Batra, Sunil Batra versus Delhi administration नाम से एक केस आया। इस केस के अंदर सन 1980 में तिहाड़ जेल में बंदी जो थे, जो कैदी थे, उन्होंने सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कृष्ण अय्यर को एक लेटर लिखा जिसमें उन कैदियों को दी जाने वाली शारीरिक यातनाओं का वर्णन किया था। और ये केस 1979 में और 1980 में Hussainara Khatoon versus state of Bihar और सुनील बत्रा वर्सेस दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन, ये केस ऐसे केस थे जो कि जनहित याचिकाओं से जुड़े हुए शुरुआती केस थे। इन शुरुआती केसों के माध्यम से, जनहित याचिकाओं के माध्यम से न्यायालय के अधिकार जो क्षेत्र था, उस अधिकार क्षेत्र में उसका जो दायरा था वो थोड़ा सा बढ़ा। साथ ही साथ इस प्रकार की जनहित याचिकाओं के माध्यम से शुद्ध हवा, पानी, अच्छा जीवन पाना, ये माना गया कि ये पूरे समाज का अधिकार हैं और न्यायालय इसके अंदर हस्तक्षेप कर सकता है। और धीरे-धीरे कर कर ये बात सामने आई कि भारतीय संविधान का आर्टिकल 21, जिसमें जीवन की अधिकार की स्वतंत्रता दी गई है, उसको बहुत एक्सपेंड किया गया और न्यायिक सक्रियता के अंतर्गत जनहित याचिकाओं के माध्यम से शुद्ध हवा, पानी और अच्छे जीवन के लिए जितनी भी कंडीशन है उन मामलों में भी न्यायपालिका ने हस्तक्षेप करना शुरू किया। आइए अब हम चर्चा कर लेते हैं कि न्यायपालिका जनहित याचिकाओं के माध्यम से किस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि जनहित याचिकाएं एक अच्छे टूल के रूप में कार्य कर रही हैं। देखिए, जनहित याचिकाओं के माध्यम से न्यायपालिका, कार्यपालिका और विधायिका के कार्य क्षेत्र में हस्तक्षेप कर सकती हैं। लेकिन ऐसा कब हो सकता है? ऐसा तब हो सकता है सामान्य परिस्थितियों में नहीं। सामान्य परिस्थितियों में तो कोई भी व्यक्ति न्यायालय की शरण में तब जा सकता है जब उसके किसी अधिकार का हनन हुआ हो या उसका कोई व्यक्तिगत नुकसान हुआ हो। लेकिन सामान्य परिस्थितियों के अतिरिक्त जब कार्यपालिका और विधायिका अपने कार्यक्षेत्र में आने वाले किसी कार्य को नहीं कर रही हो, किसी नेग्लिजेंसी की वजह से नहीं कर रही हो या फिर किसी डिले की वजह से ऐसा कार्य नहीं कर पा रही है कार्यपालिका या विधायिका, तो न्यायपालिका उसके कार्यक्षेत्र में हस्तक्षेप कर सकती है और साथ ही साथ इन्हें ये आदेश जारी कर सकती है। चूंकि मामला सामान्य हित से जुड़ा हुआ है, इसलिए कार्यपालिका और विधायिका को इस प्रकार का कार्य जरूर और तेजी से करना चाहिए। इसके अलावा देखें, न्यायिक सक्रियता का जो लक्ष्य है, न्यायिक सक्रियता का लक्ष्य यह है कि व्यक्तिगत न्याय के साथ-साथ सामाजिक न्याय की स्थापना हो सके। न्यायिक सक्रियता के कारण जनहित याचिकाओं के माध्यम से व्यक्तिगत न्याय के साथ-साथ सामाजिक न्याय की स्थापना हो पा रही है। इसके अलावा देखें, न्यायिक सक्रियता के कारण गरीबों को जो न्याय है वो बहुत आसानी से मिला है। आप सभी इस बात से बहुत अच्छे से अवगत हैं कि भारतीय न्यायपालिका के अंदर न्याय पाना गरीबों के लिए एक बहुत ही कठिन कार्य है, लेकिन न्यायिक सक्रियता के कारण जनहित याचिकाओं के माध्यम से गरीबों को न्याय पाना बहुत ही सुलभ हो गया है। ऐसा सुलभ क्यों हुआ है? क्योंकि अब न्यायपालिका क्या कर रही है कि अखबारों में जो खबरें छप रही हैं या डाक से किसी प्रकार की कोई शिकायत प्राप्त हो रही है, पत्र के माध्यम से कोई शिकायत प्राप्त हो रही है, तो उन्हीं के आधार पर वो विचार करना शुरू कर रही है और साथ ही साथ विचार नहीं कर रही है, इससे संबंधित विभाग को, कार्यपालिका या व्यवस्थापिका को, विधायिका को आदेश भी जारी कर रही है कि उसे अपना कार्य सही प्रकार से करना शुरू करना चाहिए। इसके अलावा देखें, न्यायिक सक्रियता के कारण कल्याणकारी राज्य की स्थापना हो सकी है। देखें, कल्याणकारी राज्य क्या है? कल्याणकारी राज्य ऐसा है जिससे जनता का ज़्यादा से ज़्यादा भला हो सके। सरकार को ऐसे कार्य करने की छूट दी गई है जिससे जनता का ज़्यादा से ज़्यादा भला हो सके। लेकिन कहीं ना कहीं हमारे देश के अंदर, हमारे देश में सरकार के जो दो अंग हैं, विधायिका और कार्यपालिका, कहीं ना कहीं कार्यों को करने में देरी करते हैं, जिसकी वजह से जनता के जो सामान्य हित के मुद्दे हैं वो सही प्रकार से नहीं आगे कार्य कर पाते हैं। इसलिए न्यायिक सक्रियता के माध्यम से कल्याणकारी राज्य की स्थापना करने के जो उद्देश्य हैं उसकी पूर्ति बहुत आसानी से हो जाती है। इसके अलावा देखें, न्यायिक सक्रियता के कारण कार्यपालिका और विधायिका, इन दोनों ही अंगों का जवाबदेही जो है वो बहुत ज़्यादा बड़ी है। अब ये अपनी जवाबदेही से पीछे नहीं हट सकते हैं। ये ऐसा नहीं कह सकते हैं कि ये मेरे कार्य क्षेत्र में नहीं है, ये मेरा कार्य नहीं है, किसी और का कार्य है। इनको अपना कार्य करने के लिए न्यायपालिका के सामने जवाबदेही बड़ी है, साथ ही साथ इनकी जवाबदेही जनता के प्रति भी बड़ी है और ऐसा संभव जनहित याचिकाओं के माध्यम से ही हुआ है। और न्यायिक सक्रियता के अंतर्गत जनहित याचिकाएं एक ऐसा टूल बनकर लोगों के सामने आई हैं जिसके द्वारा जनता के हितों की बहुत आसानी से पूर्ति हो सकती है। साथ ही साथ ऐसे कार्यों को बहुत आसानी से कराया जा सकता है जो कि सामाजिक न्याय की स्थापना करने के उद्देश्य से किए जाने चाहिए। लेकिन सिर्फ ऐसा नहीं है कि न्यायिक सक्रियता के सिर्फ पॉजिटिव एस्पेक्ट्स हैं, कहीं ना कहीं न्यायिक सक्रियता के कुछ नेगेटिव एस्पेक्ट्स भी हैं, इसके कुछ नकारात्मक पहलू भी हैं। आइए हम एक बार चर्चा करते हैं कि नकारात्मक पहलू कौन से हैं। देखिए, जनहित याचिकाओं या न्यायिक सक्रियता के वजह से न्यायालयों में जो काम हो रहा है उसके काम का बोझ बढ़ा है। न्यायपालिका का जो कार्य है, कार्यक्षेत्र तो बढ़ा ही है, साथ ही साथ इस पर कार्य का बोझ भी बढ़ा है। न्यायिक सक्रियता के कारण विधायिका और कार्यपालिका और जो न्यायपालिका यानी सरकार के जो तीनों अंग हैं उनके कार्यों के बीच में कुछ धुंधलापन सा आ गया है। ये पता ही नहीं चल पाता है कि कार्यपालिका को ये कार्य करना है, व्यवस्थापिका को करना है या न्यायपालिका को करना है। क्यों? क्योंकि जो कार्य व्यवस्थापिका और कार्यपालिका को करना था, अब उन कार्यों को करने के आदेश न्यायपालिका जारी कर रही है। जैसे मान लेते हैं आप सड़क पर कहीं जा रहे हैं, कोई विद्यालय है, कोई स्कूल है, उस विद्यालय के आसपास बहुत ज़्यादा गंदगी है, बहुत ज़्यादा कूड़ा है। ऐसी पोजीशन में उस कूड़े के कारण, उस गंदगी के कारण उस विद्यालय में आने वाले बच्चों के, जो छात्र उस विद्यालय में आ रहे हैं, उन छात्रों के स्वास्थ्य को बहुत नुकसान पहुंच सकता है। लेकिन आप देखते हैं कि ये कूड़ा बच्चों के, छात्रों के स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक है। उससे, उस गंदगी से बच्चों के स्वास्थ्य पर बहुत बुरा असर पड़ सकता है। और आप मान लीजिए कोई लेटर न्यायपालिका को लिखते हैं, सुप्रीम कोर्ट को या हाई कोर्ट को लिखते हैं, जिसे जनहित याचिका में कन्वर्ट कर दिया जाए न्यायपालिका के द्वारा, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के द्वारा, और उस पर सुनवाई हो, तो न्यायपालिका ऐसी पोजीशन में उस पत्र के अगेंस्ट कार्य करते हुए, पत्र पर सुनवाई करते हुए, उस जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए यह कार्यपालिका को आदेश दे सकती है, संबंधित विभाग को यह आदेश जारी कर सकती है कि जल्द से जल्द वो कूड़ा वहाँ से हटाया जाए, सफाई की जाए, ताकि बच्चों के स्वास्थ्य को जो नुकसान पहुँचने वाला है उसे तुरंत रोका जाए। तो देखिए ये हो क्या रहा है, कार्य करना चाहिए था कार्यपालिका को, सरकार के ऐसे विभाग को जो कि सफाई करने का कार्य करता है, लेकिन चूंकि जनहित याचिका के माध्यम से न्यायपालिका के समक्ष इस प्रकार का मुद्दा पहुंचा है, तो न्यायपालिका उस कार्य को करने का आदेश दे रही है। तो ये जो अंतर है कि कार्यपालिका कौन सा कार्य करेगी, विधायिका कौन सा कार्य करेगी या न्यायपालिका कौन सा कार्य करेगी, इस पूरे अंतर में कहीं ना कहीं धुंधलापन सा आ गया है। साथ ही साथ देखें, न्यायपालिका जो है, न्यायालय उन समस्याओं में उलझ गया है जिन्हें कार्यपालिका को हल करना चाहिए। जैसे यदि उदाहरण लें तो कार्यपालिका को क्या-क्या कार्य करने चाहिए।
वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, इन्हें दूर करना चाहिए। भ्रष्टाचार से संबंधित जो भी मामले हैं उनकी जांच करना, चुनाव सुधार करना वास्तव में न्यायपालिका के कार्य नहीं है, करने तो इन्हें कार्यपालिका को चाहिए, लेकिन क्योंकि ये मुद्दे सार्वजनिक हित से जुड़े हुए हैं, जनहित से जुड़े हुए हैं और जनहित याचिकाओं के माध्यम से या समाचार पत्रों की खबर के माध्यम से सुओ मोटो एक्शन न्यायपालिका लेती है, अपने आप एक्शन लेती है, तो ऐसी पोजीशन में हम ये मान सकते हैं कि न्यायपालिका कहीं ना कहीं कार्यपालिका के इन कार्यों में उलझ सा गया है और वास्तव में ये कार्य न्यायपालिका के थे नहीं। ये सभी जो कार्य मैंने बताए आप लोगों को, ये सभी कार्य विधायिका की देखरेख में प्रशासन को तो करने चाहिए, लेकिन लोगों का ये मानना भी है कि प्रशासन ऐसा कार्य नहीं कर पा रहा है। साथ ही साथ कुछ लोग ये भी मानते हैं कि न्यायिक सक्रियता से सरकार के जो तीनों अंग हैं उनके बीच में जो संतुलन था वो संतुलन धीरे-धीरे कर कर बिगड़ गया है और संतुलन बनाए रखना बहुत ही मुश्किल हो गया है। लोकतांत्रिक शासन का एक आधार होता है कि सरकार एक दूसरे सरकार के अंग के बीच में हस्तक्षेप ना करे, सरकार के जो तीनों अंग हैं वो अपना अपना कार्य बहुत आसानी से, सरलता से करें, क्योंकि संविधान के अंदर सरकार के तीनों अंगों के कार्यों का वर्णन स्पष्ट रूप से किया गया है। लेकिन न्यायिक सक्रियता के कारण न्यायपालिका विधायिका और कार्यपालिका के कार्यक्षेत्र में कहीं ना कहीं हस्तक्षेप करती है, तो इसके कारण, इस न्यायिक सक्रियता की वजह से लोकतांत्रिक जो प्रक्रिया है, लोकतंत्र का जो सिद्धांत है, उसके अंदर इस बात को कि जो एक दूसरे की शक्तियों का सम्मान करना चाहिए सरकार के तीनों अंगों को, उस सिद्धांत को कहीं ना कहीं आघात पहुंचा है, जो कि लोकतंत्र के लिए सही नहीं है। तो कुल मिलाकर यदि हम कहें तो हम ये मान सकते हैं कि न्यायिक सक्रियता जहां एक तरफ सार्वजनिक हित या गरीबों के लिए बहुत ही अच्छे टूल के रूप में जनहित याचिका के माध्यम से कार्य कर रहा है, तो वहीं न्यायिक सक्रियता के कारण कहीं ना कहीं हम ये भी देख पा रहे हैं कि ये थोड़ा सा विवादों में भी घिर गया है। उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। यदि मेरे द्वारा वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई है तो मुझे कमेंट कर कर बताएं। साथ ही साथ मुझे ये बताएं कि आप आगे किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं। धन्यवाद।